आज हम आपको बताएंगे दुनिया की पांच सबसे अजीब और गरीब कानून दोस्तों आपने तो ये देखाई होगा अगर कोई बिक्ती कोई अपरात करता है तो उसे उस अपरात के हिसाब से सजा दी जाती है पर कुछ देशों में ऐसे कानून भी है जो काफी अजीब और गरीब हैं और आपको इसके बारे में जानकर काफी हसी भी आ जाएगी तो आएए हम आपको इस दुनिया की पांच सबसे अजीब और गरीब कानूनों के बारे में बताते हैं नमबर एक पुनर जनम लेने के लिए परमिशन दोस्तों आपने पुनर जनम के बारे में तो सु पत्नी का जनम दिन भूलने की सजा दोस्तों अगर हमारे भारत में कोई पत्ती अगर अपनी पत्नी का जनम दिन भूल जाए तो कोई बात नहीं है ज्यादा से ज्यादा पत्नी नाराज होगी समवा एक ऐसा देश है जहां अगर कोई बेक्ती अपनी पत्नी का जनम दिन भूल जाए तो उसको जेल भी हो सकती है नमबर थ्री मरने से पहले अपनी कबर खरीदना दोस्तों आम तोर पर अगर हमारे भारत में कोई बिक्ति मर जाए तो उसे कहीं भी दफनाया जा सकता है लेकिन फ्रांस के सर पॉर्डेंग्स नाम की एक जगह है और यहां के लोगों को मरने से पहले अपनी खुद की कबर खरीद कर रखनी परती है वरना उसे दफनाया नहीं जा सकता नमबर फूर फार्ट मारने पर सजा दोस्तों हम भारतिया कहीं भी कभी भी फार्ट मार देते हैं और कुछ लोग तो काफी सौक से फार्ट मारते हैं लेकिन फ्रोडिटा नाम का एक ऐसा देश है जहां कोई बेक्तिव वेटनेस डे को साम 6 बजे के बाद पप्लिक प्लेस पर फार्ट मारना गैर कानूनी है नंबर 5 नांक साप करने पर सजा दोस्तों हमारे भारत में कोई भी कहीं पर भी अपना नांक साप कर सकता है पर इस्राइल एक ऐसा देश है जहां प्लेस पर नांक साप करना गैर कानूनी है और अगर कोई ऐसा कर ले तो उसे जेल की हवा भी खानी परती है तो दोस्तों अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ जरूर सेर करें और आपको अपने स्क्रीन पर एक गंटी दिख रही होगी उसे दबा दे ताकि जब भी मैं ऐसे इंटरस्टिंग वीडियो अपलोड करूं तो इसका नोटिफिकेशन सबसे जल्दी आपके पास पहुंच जाए